दोस्तों वेडनेसडे को जीडीपी के नंबर्स आ चुके हैं। जनवरी टू मार्च के क्वार्टर के, यानी क्यू फोर क्वार्टर के इंडिया जीडीपी नंबर्स आ चुके हैं। हम देखते हैं कि कैसे जीडीपी नंबर आया, कौन से सेक्टर में ज़्यादा इंप्रूवमेंट हुआ है और कैसे ये इम्पैक्ट पड़ेगा हमारे मार्केट्स को, ये पूरा डिटेल में जानेंगे इस वीडियो में। दोस्तों इंडिया के जीडीपी नंबर जो भी एस्टिमेट्स थे एनालिस्ट के, उसको बीट करके आया, यानी कि एस्टिमेट से बहुत ही ज़्यादा नंबर्स अच्छे आए हैं। अगर Q3 की बात करें तो Q3 में जीडीपी के नंबर थे 4.4 परसेंट। फोर पॉइंट फोर परसेंट से बढ़कर अभी 6.1 परसेंट हुआ ये क्वार्टर का। अगर हम पूरा साल का अगर देखेंगे तो 7.2 परसेंट की जीडीपी ग्रोथ आ रही है ओवरऑल ईयर का, पूरी फाइनेंशियल ईयर का। अगर हम क्वार्टरली बेसिस से कंपेयर करें Q3 में 4.4 परसेंट था, वो बढ़कर 6.1 परसेंट हुई है। और जबकि अनुमान 5.6 परसेंट से 5.8 परसेंट से सब एनालिस्ट के ये रेंज में थे, पर उससे बढ़कर एस्टिमेट्स से बढ़कर आई है 6.1 परसेंट, जो बहुत ही ड्रास्टिक ग्रोथ है, बहुत ही अच्छी ग्रोथ है इंडियन इकोनॉमी के लिए। ये और स्ट्रेंथ देगा। जैसे मैंने कल के वीडियोस में बताया था कि कैसे मोदी गवर्नमेंट ने क्या क्या सेक्टर्स में इंप्रूवमेंट ला रही है, कैसे इकोनॉमी को ग्रोथ मिले, ऐसे सब फाइनेंस सेक्टर को बूस्ट दे रही है, टूरिज्म सेक्टर को बूस्ट दे रही है। तो ये सारे सेक्टर्स में ये सब काम करके इंडियन इकोनॉमी ग्रो हो रही है और ये बहुत ही अच्छी बात है। दोस्तों अगर सेक्टर्स की बात करें तो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में एक अच्छा बूस्ट आया है, सर्ज आया है। रूरल कंजम्पशन में, एग्रीकल्चर सेक्टर में भी ग्रोथ आई है, ठीक है। Q3 में जो तकरीबन 4.8 परसेंट थे वो अभी लगभग 5.8 परसेंट में ग्रोथ आई है एग्रीकल्चर सेक्टर की बात करें तो। अगर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की भी बात करें तो एक अच्छा सर्ज आया है। और फिर इन्वेस्टमेंट रेट जो होता है, यानी एफ आई एस के जो इन्वेस्टमेंट इनफ्लोस है वो भी बढ़कर आया है, जिसको ग्रोथ को सपोर्ट कर रही है। और as per ministry of finance, economic growth in F Y twenty three clocked seven point two percent higher than the second advance estimates of seven percent, यानी कि उनके एस्टिमेट से भी बढ़कर आई है by two by twenty basis points. दोस्तों हमारे आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास जी ने रिसेंटली जो कॉन्फ्रेंस हुआ था कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री में, उन्होंने ये कहा था कि एफ वाई ट्वेंटी थ्री में वो उनका एस्टिमेट है कि सेवन परसेंट के ऊपर जाएंगे करके, ठीक है। इंडियन जीडीपी ग्रोथ जो एफ वाई ट्वेंटी थ्री का उनका प्रोडिक्शन था, और वो बहुत ही कॉन्फिडेंट थे कि नेक्स्ट उन्होंने गाइडेंस दिया था एफ वाई ट्वेंटी फोर में कि about six point five percent India का जीडीपी रह सकता है, और वो बहुत ही कॉन्फिडेंट थे। और अगर हम बात करें क्रिसिल के चीफ इकोनॉमिस्ट धर्मकीर्ति जोशी, उन्होंने ये कहा है कि GDP growth at seven point two percent for fiscal twenty twenty three indicates the economy has done better than expected. उनका ये कहना है कि जो 7.2 परसेंट की जीडीपी ग्रोथ आई है जो ये फिस्कल ईयर में 2023 में, ये बहुत ही अच्छी आई है, जो एक्सपेक्टेशंस थे उससे भी ज़्यादा आई है। तो ये इकोनॉमी के लिए बहुत अच्छा है, इंडियन इकोनॉमी के लिए। उन्होंने ये भी कहा है कि we expect the economy to slow to six percent this fiscal due to spill over to exports from a slowing world and some impact of interest rate hikes. Even at six percent, उनका ये कहना था कि हमको, उनको ये लगा था कि सिक्स परसेंट में भी अगर जीडीपी ग्रोथ रहती है इंडिया की तो भी वो फास्टेस्ट इकोनॉमी में कंसिडर किया जाएगा। और वो सिक्स परसेंट इसीलिए सोच रहे थे क्योंकि जो इंटरेस्ट रेट हाइक हुए थे और इंडिया का एक वरी है कि जो नेट इम्पोर्टर है इंडिया, एक्सपोर्ट्स कम करती है इंडिया और इंपोर्ट्स ज़्यादा करती है, वो एक थोड़ी वरी है जीडीपी ग्रोथ में थोड़ा इम्पैक्ट पड़ सकता है। पर उनका ये कहना था कि सिक्स परसेंट भी अगर जीडीपी ग्रोथ होती तो भी इंडिया फास्टेस्ट इकोनॉमी में कंसिडर किया जाता, पर हमारी ग्रोथ आई है सेवन पॉइंट वन परसेंट, इसलिए वो एस्टिमेट से बहुत ही अच्छे जीडीपी नंबर्स आए और इसका इम्पैक्ट stockmarket में बिल्कुल हो सकता है और बहुत ही अच्छा मौका है कि ऑल टाइम हाई भी लगा सकता है। तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छा मौका है निफ्टी के लिए कि nineteen thousand all time high break करे जून के महीने में, और क्योंकि एज जीडीपी के नंबर्स अच्छे आ रहे हैं, सारे स्टॉक्स के रिजल्ट्स भी अच्छे आ रहे हैं, स्टॉक्स भी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, इकोनॉमी भी अच्छा परफॉर्म कर रही है as compare to world economy, तो this is the right time. और टेक्निकली भी बहुत स्ट्रॉन्ग है चार्ट्स पे निफ्टी, तो ये बहुत ही अच्छा मौका है हर जगह से, हर सेक्टर में फंडामेंटल्स भी स्ट्रॉन्ग है, टेक्निकल्स भी स्ट्रॉन्ग है, इकोनॉमी भी अच्छी ग्रोथ कर रही है, मैक्रो इकोनॉमिक्स भी स्ट्रॉन्ग है इंडिया के। तो ये सही समय है कि नाइनटीन थाउजेंड ब्रेक करे जून के महीने में। आपके क्या व्यूज़ है वो कमेंट सेक्शन में आप दीजिए दोस्तों। Thank you.